अस्सलाम डियर स्टूडेंट्स, आई होप कि लास्ट लेक्चर आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आया होगा। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं preparation and maintenance of registers, यानी कि आपके फार्मेसी law का सेक्शन 24, ठीक है, यानी कि pharmacy Act 1967 का सेक्शन 24 हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। इसके अंदर हम लोग पढ़ेंगे कि आप लोग रजिस्टर्स को कैसे तैयार करते हो और उसको बरकरार कैसे रखते हो। सेक्शन 24 का सब सेक्शन 1 ये कहता है कि कोई भी सूबाई काउंसिल जो है उसको चाहिए कि वो तैयार करे, ठीक है, और वजह बने तैयार करने की, और फिर उनको बरकरार भी रखे, ठीक है, मेंटेन भी करके रखना है। किन को मेंटेन करके रखना है? उन उसने उसने तैयार करके रखना है और बरकरार रखना है उन तमाम तर रजिस्टर्स को, और pharmacist, pharmacist के और अप्रेंटिसेस फॉर दी प्रोविंस, यानी कि जो, जो भी उस सूबे के जितने भी अप्रेंटिसेस हैं, यानी कि जितने भी माहिर हैं फार्मेसी के, या फिर आप कहते हो pharmacist से अलावा लाइक ड्रग इंस्पेक्टर्स आ जाते हैं, गवर्नमेंट एनालिस्ट आ जाते हैं, उन तमाम तर लोगों के लिए वो रजिस्टर्स को बनाएगा भी और तैयार भी करके रखेगा। और वो रजिस्टर्स कौन कौन से हैं, नेमली रजिस्टर ए। रजिस्टर ए की बात करते हो तो आप लोग कहते हो रजिस्टर ए जो है जिसको चाहिए कि, कि आप लोग उस इंसान को, आई मीन उस मखसूस इंसान को आप लोग, अ, अंदराज करवाते हो जो कि मेंशन किया गया है clause A of sub section 1 of section 25, यानी कि सेक्शन 25 के सब सेक्शन 1 के अंदर क्लॉज ए में जिस इंसान को, जिस मखसूस इंसान को मेंशन किया गया उसका आप लोग अंदराज करते हो रजिस्टर ए के अंदर। और वो सेक्शन 25 का क्लॉज ए कौन सा है? वो सेक्शन 25 है qualification for registration as a pharmacist और as an apprentice in the pharmacy, यानी कि ये आ गया सेक्शन, ये आ गया उसका सब सेक्शन 1 और क्लॉज ए के अंदर उसने बयान किया कि वो इंसान जिसके पास फार्मेसी की डिग्री होगी, ठीक है, उसको आप लोग कहते हैं रजिस्टर ए के अंदर उस इंसान को आप लोग इंदराज करवाते हो जिसके पा-, जिसके पास फार्मेसी की डिग्री होगी, राइट, किसी भी यूनिवर्सिटी से या फिर किसी भी इदारे से जो कि इल्हाक शुदा होगा, ठीक है, किसी भी, अ, जो कि इल्हाक शुदा है अपने सेंट्रल काउंसिल से, ठीक है, जो वफाकी काउंसिल होगी उससे वो इल्हाक शुदा होना चाहिए वो इदारा। फिर रजिस्टर बी के अंदर आप लोग उन तमाम तर अफराद को अंदराज कर सकते हो जो कि मखसूस हैं, किसके अंदर, क्लॉज बी और क्लॉज सी के अंदर लिखे गए हैं उसी सेक्शन 25 में, ठीक है, ऑफ द सेड, यानी कि कहे हुए सब सेक्शन के अंदर। कहे हुआ सब सेक्शन कौन सा था? कहा हुआ सब सेक्शन था 1 ऑफ सेक्शन 25, ठीक है, और वो सेक्शन 25 कौन सा है? सेक्शन 25 ये है जिसका क्लॉज, जिसका सब सेक्शन 1 ये है और क्लॉज बी और सी है ये। क्लॉज बी ये कहता है कि वो इंसान जिसके पास डिप्लोमा हो फार्मेसी के अंदर, वो उसका भी हम अंदराज रजिस्टर बी में करेंगे। और वो इंसान जो कि एग्जाम, एग्जाम्स पास करता है, इम्तिहानात पास करता है फार्मेसी के, ठीक है, जो कि मुनक़्क़िद करवाए जाएंगे प्रोविंशियल काउंसिल, यानी कि अगर कोई भी अपनी सूबाई काउंसिल अगर कोई भी फार्मेसी के इम्तहानात रखती है, ठीक है, वो इंसान अगर उसको पास करता है तो उस इंसान का अंदर अंदराज भी यानी कि उसको हम लोग रजिस्टर करेंगे रजिस्टर बी के अंदर। फिर रजिस्टर सी क्या होता है, in which shall be registered the apprentices in pharmacy, यानी कि वो इंसान जो कि मीन pharmacist नहीं है या फिर आप लोग कहते हो जिसके पास डिग्री ऑफ pharmacy नहीं है या फिर डिप्लोमा ऑफ फार्मेसी नहीं है, लेकिन उससे अलावा लोग लाइक आप आप लोगों के पास गवर्नमेंट एनालिस्ट आ जाते हैं या फिर ड्रग इंस्पेक्टर्स आ जाते हैं, उन तमाम का इंदराज होगा रजिस्टर बी के अंदर। इसके साथ साथ आप लोग ये कहते हो कि जो भी प्रोविंशियल काउंसिल है यानी कि सूबाई काउंसिल जो है वो पिछली प्रोविंशियल गवर्नमेंट की इजाज़त के साथ फार्मेसी के शागिर्द के अंदराज को मुनक़ता कर सकती है और बिल्कुल इसी तरह से उसके मुनक़ता होने के बाद दोबारा रीओपन कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि इसके साथ साथ आप कहते हो प्रोविंशियल काउंसिल जो है वो पिछली पुरानी प्रोविंशियल गवर्नमेंट के अप्रूवल के साथ, इजाज़त के साथ डिसकंटिन्यू यानी कि मुनक़ता कर सकती है अप्रेंटिसेस इन फार्मेसी के रजिस्ट्रेशन को, उसके अंदराज को, और इसके साथ साथ विद लाइक अप्रूवल रीओपन और इसी तरह से उसी की इजाज़त के साथ दोबारा से उसकी उसके अंदराज को दोबारा से खोल भी सकती है, ठीक है। Such registration after it has been discontinued, उसको मुनक़ता करने के बाद, और उसके एंड अपॉन सच डिसकंटिन्यूएंस और उसके ये मुनक़ता करने पर या फिर उसका दोबारा से उसको ओपन करने के लिए यानी कि रीओपनिंग करने के लिए उसको चाहिए कि वो पब्लिश करे ऑफिशियल गजेट में एक नोटिस जिसके अंदर वो स्पेसिफाई करेगा, मखसूस यानी कि ज़ाहिर करेगा तारीख़ को कि किस तारीख़ को उसने मुनक़ता किया था, यानी कि उसको उसके अंदराज को रोक दिया था, उसकी रजिस्ट्रेशन को रोक दिया था और किस डेट को उसने दोबारा से रीओपन किया था यानी कि शुरू किया था। फिर सब सेक्शन टू ये कहता है कि तमाम तर रजिस्टर जो हैं जो तैयार किए गए हैं, मीन या तैयार किए गए हैं या फिर बरकरार किए गए हैं, बरकरार रखे जा रहे हैं अंडर सब सेक्शन वन के अंदर, ठीक है, तो उनको चाहिए कि उसके अंदर दर्ज ज़ैल पर्टिकुलर्स होनी चाहिए, यानी कि दर्ज ज़ैल खसूसियात या मालूमात होनी चाहिए relating to a person registered, जिस इंसान को आप लोग दर्ज करवा रहे हो उससे मुतालिक तो ये दर्ज ज़ैल जो पर्टिकुलर्स हैं वो लिखी हुई होनी चाहिए। और उसमें शामिल है उस मुतल्लिका इंसान का नाम, उसका पता, फिर प्रोफेशनल एड्रेस यानी कि जहाँ पर वो काम करता है उसका पता, उस जगह का पता होना चाहिए। फिर डी में क्लॉज डी ये कहता है कि उसके फादर का नाम भी पता हो, वालिद का नाम पता हो, फिर उसकी date date and place of birth के किस तारीख को पैदा हुआ था और किस जगह पर पैदा हुआ था। क्लॉज एफ ये कहता है कि उसकी नेशनैलिटी भी पता हो कि किस वो कौम मीन किस मुल्क से ताल्लुक़ रखता है। फिर उसकी Qualification मालूम हो कि मीन उसकी उसकी तालीम कितनी है। और क्लॉज एच ये कहता है कि किस तारीख को उसका अंदराज किया करवाया जा रहा है, वो डेट भी उसके ऊपर मेंशन हो, राइट।
इसके बाद आप लोग कहते हो सच अदर पर्टिकुलर्स, और इसके साथ साथ कुछ और भी मालूमात लिखी जा सकती हैं जो कि प्रेस्क्राइब की जाएंगी, तजवीज़ की जाएंगी कानून के तरफ से बाय बाय लॉज, यानी कि वो जिस कानून को वो फॉलो करे उस कानून के मुताबिक वो और तजवीज़ करदा मालूमात भी लिखी जाएंगी उसके ऊपर। फिर सेक्शन 25 क्या है, आप लोग कहते हैं क्वालिफिकेशन फॉर रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट अब अंदराज करवाने के लिए आप लोगों के पास कितनी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, यानी कि अहलियत के लिए, यानी आप लोग कितने अहल हो रजिस्ट्रेशन के लिए, ठीक है, एज अ pharmacist या फिर as an apprentice in pharmacy, यानी कि apprentice यानी कि जो माहिर होता है फार्मेसी के अंदर या कि जिसको हुनर उसके पास होता है या फिर वो उसके अंदर कोई ना कोई काबिलियत होती है, राइट, ऐसे इंसान को आप लोग apprentice का नाम देते हो। इसके अंदर आप लोग कहते हो सेक्शन 25 का section one, sorry sub section one क्या कहता है, वो कहता है दर्ज ज़ैल अफराद जो हैं शेल उनको किया जाना चाहिए subject to the subject to the provision of sub section one, यानी कि sub section three, sorry sub section three, sub section three के तहत दर्ज ज़ैल अफराद जो हैं वो इस काबिल हैं कि उनका अंदराज किया जाए कि किसके अंदर as a pharmacist under this act, इस कानून के तहत जो है वो दर्ज ज़ैल अफराद को एज अ pharmacist जो है वो दर्ज किया जाएगा, ठीक है, या फिर आप कहते हो अंदराज किया जाता है। The following person shall subject to the provisions of sub section three, यानी कि सब सेक्शन थ्री के तहत या उसकी रोशनी में भी क्वालिफाइड, वो इतने काबिल हैं या अहल हैं कि उनकी उनका अंदराज किया जाएगा एज अ pharmacist, pharmacist के तौर पर अंडर this act, इस कानून के इस कानून के तहत। नेमली जिनका नाम है, क्लॉज ए क्या कहते हैं, वो इंसान जो कि अपने पास रखता हो डिग्री इन फार्मेसी, यानी कि फार्मेसी की डिग्री रखता हो, कॉन्फर्ड बाय अ यूनिवर्सिटी जो कि उसको दी गई है, कॉन्फर्ड यानी कि देना या अनायत करना, ठीक है, जो कि उसको दी गई है किसी भी यूनिवर्सिटी ने, और एन इंस्टीट्यूशन या फिर किसी इदारे ने जो कि एफिलिएटेड यानी कि इल्हाक शुदा है या फिर उसका ताल्लुक है देयर टू किसी भी मतलब कि उसके साथ, मतलब कि यूनिवर्सिटी के साथ, या फिर वो कि जिसके जिसकी डिग्री जो है वो तस्दीक कर तस्दीक हो रही हो जिसकी डिग्री की बाय द सेंट्रल काउंसिल, यानी कि वफाकी काउंसिल जो है वो उसकी डिग्री की, इस अदारे की डिग्री की तस्दीक करती हो, तो ऐसे इदारे से उसके पास डिग्री डिग्री हासिल हो उस इंसान के पास। फिर क्लॉज बी के क्या कहते हैं, वो कहते हैं वो इंसान जो कि अपने पास रखता है, होल्ड करता है डिप्लोमा इन फार्मेसी, यानी कि जो दो साल टू ईयर प्रोग्राम होता है जो कि आप लोग कर रहे हो, आप कहते हो डिप्लोमा इन फार्मेसी की, अगर उस डिप्लोमा है उसके पास ग्रांटेड बाय एनी इंस्टीट्यूशन जो कि जारी किया गया है किसी भी इदारे ने, जो कि recognised by the central council, जिसकी तस्दीक करती है आपकी सेंट्रल काउंसिल, राइट। एंड या फिर आप लोग कहते हो और, और इसके साथ वो इंसान, क्लॉज सी ये कहते हैं वो इंसान जिसने इम्तिहानात पास किए हैं फार्मेसी में जो कि कंडक्ट करवाए गए थे यानी कि रखे गए थे या उनको मुनक़िद करवा रहा था कौन, आपकी सूबाई काउंसिल, ठीक है।
इसके बाद आप लोग कहते हो वन ए ये कहता है कि subject to the provisions of sub section three, यानी कि इसी इसी सेक्शन के मीन सेक्शन 25 का जो सब सेक्शन 3 है उसकी रोशनी में during the period of one year from the commencement of the Pharmacy Act 1973, यानी कि पहले साल के, ठीक है, pharmacy mean from the commencement of the Pharmacy Act 1973 से क्या जो पहला साल का जो दौरानिया होगा उसके अंदर अगर तो कोई इंसान mean उन nineteenth day of June 1972, nineteenth day of June यानी कि पहले साल के जून के 19वें दिन को अगर तो वो to be deemed to be qualified for the registration as a pharmacist shall be deemed to be as qualified. अगर वो अपने अंदराज करवाना चाहता है, ठीक है, अपने आप को इस मीन का इस इस काबिल या इस अहल करार दिया, दिया जाना चाहता है तो वो कर उसका उसको करवाया जा सकता है, ठीक है, उसका होना चाहिए। Shall be to be to be so qualified, तो उसको मीन उसका उस काबिल होना चाहिए, राइट। फिर सेक्शन 25 का सब सेक्शन 2 क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि the following person shall subject to the provisions of sub section 3 be qualified to be registered as an apprentice in the pharmacy, यानी कि कि दर्ज ज़ैल अफराद जो हैं उनको सब सेक्शन 3 के रोशनी के तहत जो वो हैं वो अहल हो सकते हैं, मीन अहल करार दिए जाएंगे कि उनका अंदराज हो as an apprentice in pharmacy, pharmacy के अंदर एज एन apprentice उनका अंदराज हो। और उन लोगों में कौन कौन शामिल हैं? नंबर वन, आप लोग बात करते हो एक इंस्पेक्टर ऑफ ड्रग्स, ठीक है, जो ड्रग इंस्पेक्टर है वो, या फिर गवर्नमेंट एनालिस्ट होगा, ठीक है, appointed under the under Drug Act 1940, जो कि ड्रग एक्ट 1940 के तहत जो है वो अपॉइंट किया गया है, उसको रखा गया है। If not otherwise eligible for the registration, अगर तो उसकी उसका अंदराज करने के लिए वो अहल नहीं है, ठीक है। फिर सेकंड, वो इंसान जिसके पास सनद है किसी भी हुकूमती अस्पताल से कि वो क्वालिफाइड है एज अ कंपाउंडर और एज अ डिस्पेंसर, ठीक है, कि वो अहल है या इस काबिल है, मीन का मीन वो काबिल कंपाउंडर है या फिर डिस्पेंसर है, ठीक है, उसके पास सनद है किसी भी हुकूमती अस्पताल से, ठीक है। फिर तीसरा, वो इंसान who has been taken as a student or apprentice in pharmacy by and produces a certificate to that effect from a pharmacist registered in register A, यानी कि वो इंसान जिसने as a mean as a शागिर्द शागिर्द के तौर पर या फिर एज अ माहिर के तौर पर फार्मेसी पर काम किया और उसको pharmacist जिसका अंदराज रजिस्टर ए के अंदर हुआ है हुआ हुआ है, उसने वो सनद जारी कर दी उस इंसान को, ठीक है, और उसको अप्रूव करवाया फॉर the purpose, इस मकसद से by the notification in the official gazette, यानी कि तहरीरी नोटिफिकेशन के साथ बाय द प्रोविंशियल गवर्नमेंट उस सूबे की हुकूमत के ज़रिए, ठीक है? जो भी हुकूम, जो भी उसकी सूबे की हुकूमत है, उसके ज़रिए उसने अगर उस इंसान को जो कि उसके अंडर काम कर रहा था और उसकी काबिलियत की बुनियाद पर उसने उस उस पर्सन को एक सनद जारी कर दी कि ये माहिर है, ठीक है, इन फार्मेसी में, फार्मेसी के अंदर, और वो इंसान खुद कौन है, वो उसका अंदराज हुआ हुआ है रजिस्टर ए के अंदर, यानी कि खुद वो pharmacist है जिसका अंदराज रजिस्टर ए के अंदर हुआ हुआ होगा। फिर आप लोग कहते हैं चौथा वो इंसान है हु इज़ क्वालिफाइड पर्सन जो कि इस काबिल है, ठीक है within the meaning of the rule 65 of the West Pakistan drugs rules 1958 यानी कि वो इंसान जो कि West rule 65 of the West Pakistan drugs rule 1958 के तहत जो है वो क्वालिफाइड है, उस इंसान को भी आप लोग दे सकते हो, ठीक है, उसका भी अंदराज कर सकते हो as an apprentice in the pharmacy ठीक है, अगर तो if not otherwise eligible for the registration अगर वो किसी और तरीके से एलिजिबल नहीं है, यानी कि किसी और शराइत पर वो अगर काबिल नहीं है अंदराज के लिए, लेकिन वो इस रूल के तहत, यानी कि आपका जो ये rule sixty five of West Pakistan drugs drug rule 1958 के तहत अगर वो काबिल है तो आप लोग उसके का, इसकी बुनियाद पर भी उसका अंदराज कर सकते हो। फिर फिर आप लोग कहते हो कि सब सेक्शन थ्री क्या कहते हैं कि कोई भी इंसान वो क्वालिफाइड नहीं है shall be qualified for the registration as a pharmacist और as an apprentice in the pharmacy यानी कि कोई भी इंसान एज अ pharmacist या फिर एज एन apprentice जो फार्मेसी के अंदर काबिल नहीं होगा अंदराज के लिए, कौन? क्लॉज ए ये कहता है कि अगर तो वो if he is of unsound mind and stands अगर तो वो मीन बीमार है दिमागी तौर पर या स्टैंड्स के mean stand so declared by a court या फिर उसको मीन एलानिया तौर पर उसको कोर्ट ने ये चीज़ कह दिया है कि वो वो ज़हनी तवाज़ुन उसका ठीक नहीं है, ठीक है, वो इस काबिल नहीं है, वो बीमार है तो उस इंसान को आप लोग अहल नहीं करार दे सकते कि वो उसका आप लोग अंदराज कर सको एज अ pharmacist. दूसरा क्लॉज बी ये कहता है कि if he has been convicted by a court of any offence within the opinion which is the opinion of the provincial council involves moral turpitude, यानी कि वो इंसान जो कि मुजरिम हो, ठीक है, जिसको मुजरिम करार दिया गया है कोर्ट ने किसी भी जुर्म के तहत, जिसको वो समझती है आपकी प्रोविंशियल काउंसिल यानी कि सूबाई काउंसिल, उसके उसके ओपिनियन में क्या है कि उसने मोरल टर्पिट्यूड यानी कि उसने मीन जहनीत तौर जहनी तौर पर वल्गैरिटी की है, यानी कि खबासत दिखाई है, या फिर कोई ऐसा जुर्म किया है, ठीक है, मोरल यानी कि जहनी, ठीक है, मेंटली और टर्पिट्यूड यानी कि वल्गैरिटी या फिर आप कहते हो खबासत या फिर मीन बदनीयती या बदनफ बदनफ्सी की तौर पे आप लोग लेते हो। अगर तो उसने कुछ ऐसा जुर्म किया है कि उसकी नीयत ठीक नहीं है तो फिर आप लोग उस इंसान को भी इस काबिल नहीं बना सकते, नहीं आप करार दे सकते कि उसका रजिस्ट्रेशन उसकी रजिस्ट्रेशन की जाए, ठीक है, उसका अंदराज किया जाए।
आज का लेक्चर यहीं तक आई। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को समझ आया होगा। अगर आप लोगों को समझ में आए तो लाइक कर दें वीडियो को, और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कर सकते हैं। Thank you so much.